का पढ़ता रह चाचा?
हम्म?
का पढ़ता रहे?
बेटा सिनेमा पढ़त है।
अच्छा सिनेमा पढ़ता रहे।
हम्म।
अच्छा बता चाचा, तनी अपना संघर्ष के बारे में कुछ बतावा, कैसे मुंबई गईल, कहाँ रहल, कैसे आज एह स्टेटस पर पहुँचल, थोड़ा पब्लिक के दर्शकन के अपना बतावा ना।
हाँ। हाँ यार, ये बात हमसे बहुत लोगन पूछन कि कहो चाचा तू कैसे कैसे तुहार यात्रा भइल। एक्चुअली हम बतावे लेना तो चाहते हैं कि बहुत सारा लोगन के सिनेमा में जाए कहो तो जाए से पहले हमसे कहीं अरे चाचा हमरो खातिर कुछ काम धाम बतावा, हमहू एक्टिंग करब, हमहू सिनेमा करब। तो भैया कोनो काम आसान ना हो और कोनो काम कठिन ना हो, बस खाली दिमाग में होके के चाहिए, संकल्प होके के चाहिए। हम तो बहुत गरीब घर के लड़का रहनी, ज़्यादा खेती बाड़ी ना रहे, बहुत स्थिति भी ठीक ना रहे। हमारा याद हो कि 1996 में जब हम पहली बार बम्बई गए नी तो हम अपने गांव से इलाहाबाद, इलाहाबाद से लखनऊ और कानपुर, या दो तीन जगह घूमले रहनी बस। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हम ग्रेजुएशन कर रहनी, मतलब कंप्लीट हो गए रहे, एग्जाम दे दिले रहनी। पढ़े में बढ़िया रहनी लेकिन पढ़े में मनवा ना लागे, सारे कहा बने रहे कलाकार। अजय हमके देखा है नाटा खूटा रहनी छोट का तो कह ससुर हीरो बनिए, शकल देखा है इनकर तबला का गोल्ला नियन। हाँ तनी मोट बचपने से रहनी तो कुल कहीं देखा है गांठ जैसन घूमत हो, अरे सारे भैंस <laughs> जिया लेते। तो हम एक्टर बनब, हमारा अलावा केहू के ऊपर विश्वास ना रहा। मतलब हम में विश्वास रहल कि हम एक्टर बनब, बाकी दुनिया हमके गरियावे, ए सर पागल है, सर पागल है, का हीरो बनब, एकर हाइट देखा हीरो बनिए, मुँह देखा कर सारे का। लेकिन हमारा विश्वास रहे कि हम हीरो बनब। तो 1996 में, 1996 में हम पहली बार मुंबई गए। हमरे याद हो बड़ी मुश्किल से हम टिकट का पैसा इकट्ठा कर पाए रहनी हो। वो पैसा कम रहे थे, हमारे गांव का अशोक सिंह फौजी रहे तो उनका वारंट रहे, तो वारंटवा पर टिकटवा आधा माफ़ हो जाला, तो वो लेके गनी। हमारे दादाजी हमके रात में 12 बजे शाहगंज रेलवे स्टेशन पर छोड़ दन। आ देख लो कि हमार हो दीपावली के एक दिन पहले के टिकट रहे 20 नवंबर के, और वो दिक्कत ऐसा हो गई कि ट्रेन लेट हो गई और हमके एक दिन बनारस स्टेशन पर रात भर सोए के पड़ल। और दूसरे दिन दीपावली, ठीक दीपावली के दिन दुनिया दीपावली मनावत रहल, हम ट्रेन में रहनी। और दीपावली की वजह से ट्रेन लेट हो गई रहा तो बहुत लोग अपन टिकट कैंसिल करा दिलन। हमारे बोगी में 8 लोग खाली रहे। भैया हमारे लिए सब नया रहे, एकदम अजीब लागे। धीरे धीरे महाराष्ट्र पहुंचनी, जब गुफा में गाड़ी घुसे तो साला अजीब लागे रही। मुंबई के सरहद में जब ट्रेन घुसल ना तो हमके सब अजीब लागे, हमके लागल कि हम अमेरिका जात हैं।
बीटी रेलवे स्टेशन पे उतरनी, जब देखनी चकाचौंध भैया डरा गए नहीं। हमको इतनी बड़ी मुंबई, इतना बड़ा टक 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 मार लोकल ट्रेन चलता रहा है। हम एक सूटकेस लेनी और एक डिब-, एक झोला में अचार उचार घी ले लेनी, मैं जकरे घरे पे जात रहनी हम कहो को कुछ देवे के। हमरे गाँवे के रहले हमारे हम दादाजी कहिला पंडित इंद्रजीत त्रिपाठी जी, उनका आ, लड़का बॉबी, उन्होंने हमके कहलन कि तू चलिए यहाँ बम्बई, और हम पहुँचनी भैया। अब हम वहाँ से डायरी निकलनी पड़ी, तो मोबाइल सोबाइल कहाँ रहे, बैग खोल के आल निकलनी डायरी, डायरी में से नंबर और पीसीओ से फ़ोन करनी। हम कहे हेलो, हाँ बाबा जी हम आ गए नहीं। हाँ तो तुम एक काम करो बेटा, वहाँ से ट्रेन पकड़ो मलाड के लिए और मलाड जो है उतर जाना, वहाँ पर तुमको बॉबी मिलेंगे। अब फिर बंद उंद गई। अच्छा डरो लागे, सब इतना डर, डर, डरवा दे रहे कि भैया वहाँ बहुत चोर हवें, जेब काट ली हैं, आँख में देखते देखते लूट ले ले। तो हम जौन पूछे को सिपाही लोग से पूछी, सर टिकट कहाँ मिलेगा? हाँ उधर मिलेगा। मैं गया भैया, लाइन लगाया, तो लाइन लगा के पचास रुपया का नोट लेके हम लगनी, अंदर हाथ डाल के हम कहनी मलाड ईस्ट का एक टिकट दे दीजिए। तो वो हमको एक सेकंड देखा, बोला अच्छा, उसको पचास रुपया देनी, टिकट ले संभाग जाए लगनी तो कहा है भैया सुन पैसा ले, तो टिकट रहे आठ रुपया के, बाकी पैसे हम भूला, मतलब हमके लागल पचास रुपया के टिकट हो। हम फिर पैसा लेनी बाहर आनी। तभी एक आदमी से पूछनी कि सर हमको जो है मलाड जाना है, ट्रेन कहाँ मिलेगा? बोलिए सब जो खड़ी है सब जाएगी, सुनो बांद्रा में उतर जाना। हम कहे बांद्रा कि बांद्रा? वही बांद्रा। भैया है क्या? हम कहे भैया मतलब यूपी से है क्या? हम कहे हाँ साहब। हाँ तो ये ट्रेन है, बांद्रा उतर जाना, वहाँ से तुमको दूसरा चेंज करने का है, समझा क्या? हम कहे हाँ साहब समझे। भाई साहब ट्रेन में घुसनी तो देखनी आधा से ज़्यादा लोग सीट पे बैठल रहे और आधा ज़्यादा लोग खड़ा रहे। अब हमार दिमाग चलल कि जब सीटिया खाली हो तो लोग खड़ा काहे बा। अब अपने यहाँ यूपी बिहार में सीट खाली रहे तो कोई खड़ा रही? तो हम सोचनी कि जे बैठल हो ओकर महंगा टिकट हो, जे खड़ा हो ओकर सस्ता। हम जौन हो खड़े रहनी अपन सामान वामान लेके। अब ट्रेन जब चलल अगला स्टेशन पे और भीड़ बढ़ गया, भैया वहीं दबैनी हम। तो हर स्टेशन में पूछी भैया बांद्रा कब आएगा? हे भाई पीछे चल अभी बहुत है, पीछे पीछे बांद्रा कर रहा है गेट पे, पीछे अभी बहुत टाइम है। अच्छा अच्छा, अब अचार हाथ में ले, सूटकेस ले, वही भैया जौन सांस फूलत रहा है हमार। एक बाद बोली जैसे स्टेशन पर भैया बांद्रा आया है, हट रे भैया हट रे भैया, तो बांद्रा बांद्रा पूछ रहा है, अभी बहुत टाइम रे, ए पीछे चल रे। अरे भाई साहब जो सांस फूले।
थोड़ी देर के बाद स्टेशन पर गाड़ी खड़ी भइल तो फिर हम कहनी कि भैया बांद्रा कब आएगा? अरे बांद्रा ही पे तो खड़ी है बे। च, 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 धक्का मार लेन भैया, हम बहरे है नहीं, हमारा अचार वहर, झोला वहर, बैग वहर। अरे माई हो, कुछ सामान इकट्ठा कर ली, बैठनी एक जगह। हम कहे बाप रे बाप, इतना भारी है बम्बई है कि आफत है। तब तक हमार नजर पड़ल तो देखनी है एकदम हाफ पैंट से भी छोटा पहन के दो लड़की खड़ी रही। भगवान कसम कहती जीवन में इतना छोट कपड़ा पहिरल पहली बार लड़की देखने रहनी। हम कहे, अरे दादा रे दादा, बम्बई में इतनी छोट कपड़ा, बाप रे बाप। सही लोग कहत रहल कि यहाँ तो साला एकदम अलग ही दुनिया। फिर एक आदमी से पूछने कि भैया हेलो सर, सिपाही से पूछी हम, हम कहे सर ये हमको मलाड जाने का है तो किधर से? हाँ तो ये, ये प्लेटफॉर्म, एक काम कर, प्लेटफॉर्म नंबर टू पे जा, उधर से ट्रेन आएगी तो तू स्लो पकड़ना, क्या फास्ट नहीं, स्लो पकड़ने का, एस एस लिखा रहेगा तो स्लो पकड़ने का, ठीक है जा। अब हम है नहीं, अब भैया ट्रेन आयल और जैसे ही ट्रेन आयल ढकाक से बैठ गए नहीं सामान वामान लेके, और रहल भैया लड़की लोगन का डिब्बा। अब तो भाई साहब लड़की लोग पहले तो कहें भाग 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 भाग, लेकिन जब तक हम उतरी तब तक तो ट्रेन चल पड़। अब लड़की लोग बोले तो इसमें कैसे आ गया रे, इसमें कैसे आया? अरे हम कहे सर हम सॉरी मैडम गलती हो गई, मैं तो हम, हम जल्दी में थे, हमको नहीं पता। अरे लड़कियों का इधर डिब्बा अलग होता है, तुम किधर से आया? हम कहे यूपी से। अरे तो तुमको पता लगाना चाहिए, अभी अगले स्टेशन में मैं अंधेरी में उतर जाना। अंधेरी में भैया हमने कहा, हम कहे मैडम अंधेरी अंधेरी स्टेशन हो कहाँ? हाँ जैसे आएगा उतर जाना। अंधेरी स्टेशन पे आए, हमके बतौले, हम ढाक से कूद गए नहीं। हम कहे बाप रे बाप। फिर हम एक आदमी से पूछने कि सर हमको मलाड जाने का है, ये जेंट्स वाला डिब्बा किधर मिलेगा? बोले अरे भाई ये लाल लाल हरा हरा जो एरो बना होता ना, इस पे नहीं घुसने का, बाकी किसी में भी घुस जाने का। तब भाई साहब हम एक डिब्बा में बैठ गए नहीं, मलाड उतर गए नहीं। अब ना मोबाइल रहे आना हमारे पास पेजर रहे, तब जब आना ना रहे। और उधर बॉबी जो है हमको लेने के लिए आया था स्टेशन पे, अब वो आगे साइड में इंतजार कर रहा है और हम पीछे उतर गए। अब उधर ढूंढ रहा है बेचारा, हम इधर ढूंढ रहे हैं, हम ढूंढते ढूंढते ढूंढते, तब हम फिर पीछे से फोन किया, हम कहे बाबा हम आ गए। अरे बॉबी वही है। तो कम्युनिकेशन न जम पावे, तो करण के काम कर तू उधर से आ, रिक्शा पकड़ के आ जा, कुरार विलेज बोलना, उधर रमेश होटल कुरार विलेज पे आ जाना। अब भाई साहब भगवान कसम कहती हम रिक्शा ढूंढे शुरू करनी, आधा घंटा बीत गए, हमें रिक्शा ना मिलल। कहनी जा नहीं चोद रिक्शा ना मिलत। तब हम कहनी, फिर फोन करनी, हमके बाबा रिक्शा ना मिलत हो। अरे वहाँ तमाम रिक्शा खड़ा रहता, हमके एको ना खड़ा हो बाबा, भगवान कसम बाबा एको रिक्शा ना खड़ा हो। अरे यार ऐसे कैसे हो सकता है, उधर रिक्शा नहीं मिलेगा, रिक्शा है उधर। हम कहा रुका देखा था, फिर फोन पीछे कट करनी, फिर गई नहीं। फिर हम पुलिस वाले से पूछे, हम कहे सर हमको कुरार विलेज जाना है मलाड में रमेश होटल के पास, तो रिक्शा कहाँ मिलेगा? तो पहले हमको ऊपर से नीचे देखा, भैया है क्या यूपी से आया कि बिहार से? हम कहे सर यूपी से। हाँ लग रहा है देख के तुझको, ये लाइन से सब क्या खड़े हैं? हम कहे ई रिक्शा है सर, ये तो टेम्पू है, ऑटो। अरे भाई ये इधर तू आदमी चलाने वाला रिक्शा ढूंढ रहा था क्या? हम कहे हाँ साहब, इधर वो रिक्शा नहीं चलता है, इधर ये इधर को रिक्शा बोलते हैं। हम कहे जा साला मनोज टाइगर, बीए पास हो साले तुम, वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से, आज तक ये नहीं पता लगा पाए कि मुंबई में ये रिक्शा नहीं चलता है। बैठ पागल कहीं के। अपने ऊपर भाई साहब इतनी नफरत भइल, इतना गुस्सा आयल कि साला हम कितना पिछड़ा आदमी है। रिक्शा वाले से कहनी, हम कहनी सर हमको कुरार विलेज मलाड चलना है। तो पहली बार रिक्शा वाले को सर कहनी, वो साथ सोचियो ही कौन पागल आ गए हमको सर कहता हो। हम लोग इलाहाबाद विश्वविद्यालय के ग्रेजुएट इंसान, हम लोग सर ही बोलते सबको। हम बैठ गए, हम चलो भाई, कहन दो सवारी और आएगा, ये यहाँ पे शेयरिंग चलता है, शेयरिंग। कहे शेयरिंग है बैठ रहे तू। फिर दो सवारी और आयल। अब एक बाद जाके हम उतरनी वहाँ, दो दो रुपया भाड़ा रहे भैया, छः रुपया लाग, मतलब हमार दो ही रुपया लागल उतरनी, उनकी यहाँ पहुँचनी और वहीं से हमार शुरू भइल यात्रा। कुछ दिन खैनी, खैले के बाद फिल्म लाइन में स्ट्रगल कैनी। फिर अनिल त्रिपाठी जी मिल गए, इंद्रजीत त्रिपाठी बाबा जी के दोस्त, वो हमके एक प्रोडक्शन हाउस में लगा दिले, तो हम चपरासी काम करते रहनी। फिर बाद में नौकरी छूट गई। और फिर एक्टर बने के रहे तो भैया तुम्हें विश्वास न हो कि कई महीना हम बियर बार में नौकरी कैनी। और बियर बार में हम क्या करी पता है? बेटर, वेटर का नौकरी करी। विश्वास न करबा, कई कई बियर बार में तो बर्तनों बजले हैं हम। रात में हम बियर बार में नौकरी करी या दिन में थिएटर करी। प्लास्टिक का फैक्ट्री में भी नौकरी कैले हैं। अब जहाँ जाए हम जौन का ऑडिशन नहीं, ना हमारे अंग्रेजी आवत रहे, ना हमारे अच्छे से हिंदी आवत रहे, ना हमारे जबान साफ रहे, फिर सीख ले ना रहनी कुल नहीं इसलिए शुरू करनी। लेकिन एक चीज़ हमारे साथ रहा, हिम्मत। 96, 97, 98, 99, 2000, 5 साल तक हम भटकत रहनी, भटकत रहनी, पैदल चली। विश्वास न करबा, हम मलाड से जुहू पृथ्वी थिएटर तक पैदल गए हैं कई महीना तक, थकी ना। लेकिन हमारे मन में कभी ही ना रहा कि हम बम्बई छोड़ के जाओ। सब हैरान हो गए रहे, घर वाले, रिश्तेदार, नात बात, का भैया अब रहे दो, तोहरे बस का बात ना हो। लेकिन मन में एगो विश्वास था कि झंडा तो एक दिन गाड़ूंगा। थिएटर करे लगनी, नाटक करे लगनी। 2001 में एक नाटक करत रहनी जो एक नाम रहे अंतर्नाद, और वो नाटक देख लेनी आयशा जुल्का जी। आयशा जुल्का जी हमरा के एक्टिंग करत देखनी, बुलौनी अपने घर पे, सब सपना लागत रहे। वहीं हम आशुतोष राणा से मिलनी, वहीं हम अविनाश वधावन से मिलनी, वहीं हम कृष्णा से मिलनी, और वहीं से हमार जर्नी शुरू भइल। नाटक हमार कैसे भइल? मनोज ओझा जी हमारे बड़े भाई, हमारे मित्र, वहीं हमके मुंबई में मिलन, वो हमसे नाटक करवलन, अपने घर पर रखलन। आयशा जुल्का और मनोज ओझा जी के हमारा जीवन में बहुत बड़ा योगदान रहे और वहीं से हम हिंदी फिल्म में स्ट्रगल कैनी, बहुत बढ़िया काम ना मिलल, लेकिन संजोग से एक भोजपुरी फिल्म मनोज ओझा जी बनावत रहन जब निरहुआ हीरो रहे। निरहुआ और हमार जवन दोस्ती वही पिक्चर से चमकल। तो बस अरे धैले बमोजर हो टिकोरा बन जइबू पाकल आम। बस भैया चलत मुसाफिर मोह लियो रे पहली फिल्म, दूसरी फिल्म हो गई वह प्यार अहनिया वाली से, और तीसरी फिल्म रहे निरहुआ रिक्शा वाला। बस वही फिल्म के बाद मनोज टाइगर बन गए बतासा, निरहु और बतासा का बन गए जोड़ी। और 2005 से 2021 के बीच में हम 300 फिल्म के ऊपर कर लेनी और आप लोगों के प्यार मोहब्बत ही बतासवा एगो मुकाम पे पहुंच गए। तो भैया ये रहे हमारे संघर्ष का कथा। हम आपसे इतने कहल चाहब कि चाहे मोट होका, चाहे छोट होका, चाहे बड़ हुआ, चाहे लंबा होका, चाहे गरीब हुआ, चाहे जवन हुआ, मन में, हृदय में, दिमाग में जज्बा रखा और केहू पे भरोसा मत रखा, अपना भाई पे भी ना, खुद पे, अपने ऊपर अगर भरोसा होखे तब जंग में कूद जा। और आखिरी आखिरी मंत्र, अगर कामयाब होके खो चार चीज भुला जा। हमार उम्र निकल गए हो, हमार कोनो गॉड फादर ना होवे, हमार पर्सनालिटी अच्छी ना हो, हमार किस्मत साथ ना देत हो, ये चार चीज कभो मत याद करा। कर्म करा, बस सफलता मिली। लव you मेरे दोस्तों, आप लोगों ने मुझे इस मुकाम पर पहुंचाया, यहाँ तक पहुंचाया, इसके लिए समस्त BHOJPURI परिवार को और समस्त BHOJPURI जगत को मैं प्रणाम करता हूं और वादा करता हूं आने वाले समय में अच्छी से अच्छी फिल्म करूंगा और अच्छी से अच्छी फिल्म बनाऊंगा और अपने भारत की सभ्यता संस्कृति में BHOJPURI सभ्यता संस्कृति को सबसे आगे ले जाने का प्रयास करूंगा। लव you दोस्तों, thank you.